नमस्कार प्रिय मित्रों, मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं ज्योतिष और समाधान। हमारे यूट्यूब चैनल में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र ने पांच प्रकार के लोगों से दूर रहने की सलाह दी है, चाहे स्त्री हो या पुरुष। जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा हठी होता है, ज़िद्दी होता है, ऐसे व्यक्ति से दूरी बनाकर रखनी चाहिए, क्योंकि ऐसा व्यक्ति विवेक शून्य होता है और कभी-कभी अपनी ज़िद में अपने साथ वाले आदमी का भारी नुकसान करवा सकता है। तो ज़िद्दी आदमी से हमेशा दूरी बनाकर रखनी चाहिए। तो कुल मिलाकर पांच प्रकार के लोगों की चर्चा आप आज की वीडियो में करूंगा, लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, यदि आप ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समस्याओं का समाधान चाहते हैं या आप बहुत अच्छी श्रेणी के गवर्नमेंट लैब सर्टिफाइड राशि रत्न खरीदना चाहते हैं, तो दोस्तों हमारे यहाँ से सभी प्रकार के रत्नों की अंगूठियाँ बनाकर सिद्ध पूजा पाठ करके देश विदेश में भेजी जाती है। तो चलिए विषय में आगे बढ़ते हैं। जो व्यक्ति दरिद्र रहता हो, घर में पैसे की कोई कमी नहीं है, घर में आर्थिक संपन्नता होने के बाद भी जो व्यक्ति अच्छे कपड़े पहनने पसंद ना करता हो, ना टाइम पे सोना, ना टाइम पे उठना, ना टाइम पे खाना, मैला कुचैला जो व्यक्ति रहना पसंद करता हो, ऐसा व्यक्ति यदि आपके साथ में रहेगा तो वह आपकी नाव को भी एक न एक दिन गहरे पानी में डुबो देगा। इसलिए जो व्यक्ति टाइम का पाबंद ना हो उससे दूरी बनाकर रखनी चाहिए। नंबर तीन, ईर्ष्यालु स्वभाव के व्यक्ति भी जीवन में बड़े दुखदाई होते हैं और व्यापार में ऐसे लोग एक न एक दिन विनाश का कारण बनते हैं। जो हमेशा दूसरों को देखकर जलते रहते हैं, वक्त बेवक्त दूसरों की चर्चा में ज़्यादा समय खराब करते हैं, ऐसे लोगों से भी हमेशा दूरी बनाकर रखनी चाहिए। नंबर चार, जो व्यक्ति देव पूजन में इंटरेस्टेड ना हो, ना तो ईश्वर में भरोसा है, निष्ठा है, ना देवताओं में विश्वास है, ना मंत्र जाप है, ना साधना है, ना उपासना है, जो व्यक्ति ईश्वर के प्रति निष्ठावान ना हो उस व्यक्ति से हमेशा दूरी बनाकर रखनी चाहिए। ऐसा व्यक्ति आपके जीवन को नर्क बना के रख देगा। निश्चित रूप से ऐसे व्यक्ति के पुण्य देर सवेर समाप्त हो जाते हैं। तो दोस्तों ऐसे लोगों से भी दूरी बनाकर रखनी चाहिए। नंबर पाँच, जो व्यक्ति मौका परस्त हो, लेडीज एंड जेंट्स कोई भी है, जो मौका देख करके तुरंत बदल जाता हो, चेंज हो जाता हो, उस व्यक्ति से भी दूरी बनाकर रखनी चाहिए। चूंकि ऐसे व्यक्ति के पास हैं आप या आपके पास वह है, आपसे बेहतर विकल्प मिलने के साथ ही वह आपको छोड़ देगा। ऐसे लोगों पर भी बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं करना चाहिए। शास्त्र कहता है जो पांच श्रेणियां मैंने आपको बताई, इस प्रकार के लोगों को व्यापार में, परिवार में, जीवन में स्थान नहीं देना चाहिए। बहुत सोच समझकर, विचार कर, चिंतन मनन करके आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि एक गलत निर्णय व्यक्ति को कई साल पीछे धकेल देता है। कामना करता हूं आज की यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों, मुझे बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी वीडियो बनाने की हैबिट नहीं है। मुझे यूट्यूब में कचरा अपलोड नहीं करना है। मैं कम बात करता हूँ, सॉलिड बात करता हूँ, आप मुझे जानते हैं। तो यदि आपको हमारी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और सटीक जानकारी अपने दोस्तों तक पहुँचाने के लिए आप वीडियो को शेयर ज़रूर करें और लाइक भी करें। जल्दी ही मिलेंगे ऐसी ही वीडियो के साथ निकट भविष्य में। तब तक के लिए नमस्कार।